बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, I am NASIR MEHMOOD, assistant professor of mathematics. आज हम कुछ एक्सरसाइज 10.2 जो non homogeneous nth order linear differential equation है उसके फर्दर प्रॉब्लम्स को कुछ सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर ज़रा देखते हैं। D power four minus two D cube plus d multiplied by y equal to x power four plus three x plus one. आपने इसे सॉल्व करना है। तो इसके कंप्लीमेंट्री फंक्शन यानी सी एफ के लिए आपको पता है कि ये सारा ज़ीरो होता है, तो इसको कंसीडर करते हैं, यानी d power four minus two D cube plus d multiplied by y equal to zero, और इसमें f of d y equal to zero, और जिसमें एफ ऑफ डी है आपको पता है कि वो है d power four minus two D cube plus d. ये आपका है जी एफ ऑफ डी। और इसकी करेक्टरिस्टिक इक्वेशन क्या आई जी कि ये f of d equal to zero यानी d power four minus two D cube plus d equal to zero. D इसमें कॉमन आ गया, रह गया d cube minus two D square plus one equal to zero. D इसका ये मतलब हुआ कि डी ज़ीरो हुआ और d cube minus two D square plus one equal to zero. तो इसमें डी अगर वन पुट करें तो इसका ये मतलब हुआ कि डी, डी इसमें वन पुट करते हैं तो ये one cube minus two into one square plus one, तो ये ज़ीरो आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि d minus one is the root, d minus one root इसका है। तो इसको सिंथेटिक डिवीजन से आप लगा के जब सॉल्व करेंगे तो आपका जो रिजल्ट आएगा ये डी माइनस वन इंटू आएगा जी d square minus d minus one equal to zero. D की वैल्यू इसको यहाँ से वन आएगी और यहाँ से जो डी की वैल्यू आएगी वो फार्मूला लगेगा और डी की वैल्यू आएगी one plus minus five under root over two, और ये डी की यहाँ से वैल्यू ज़ीरो है। तो इन वैल्यूज़ को आपको पता है कि आप m कहते हैं या डी को यहाँ पे आप m से रिप्लेस भी कर सकते हैं। तो यानी m आपका आया ज़ीरो वन और one plus minus under root five over two, यानी zero one one over two plus minus under root five over two.
plus minus under root five over two. तो ये आपकी वैल्यूज आई। तो इसमें सारे के सारे क्या हैं, रियल और डिस्टिंक्ट हैं, रियल एंड ये रिपीट हो गया, डिस्टिंक्ट रूट्स हैं। तो इसका जो वाई सी आया यानी कंप्लीमेंट्री फंक्शन जो आया वो सी वन ई की पावर एम वन, ये एम वन हो गया, ये एम टू, ये एम थ्री और फोर हो गया, एम वन एक्स यानी zero x plus c two e power m two x यानी वन एक्स और प्लस सी थ्री, एक दफ़ा प्लस का और एक दफ़ा माइनस का, one plus under root five over two x, ये ई की पावर में आना है, और प्लस सी फोर ई की power one minus under root five over two x. तो ये आपका वाई सी आया। क्या आया जी, वाई सी। अब आपने क्या मालूम करना है इसका वाई पी। वाई पी के लिए ये जो d power four minus two d cube plus d इसके नीचे डिवाइड कर देंगे। तो फॉर वाई पी वो किसके बराबर हुआ, one over d power four minus two d cube plus d, और इधर है राइट साइड पे x power four plus three x plus one. नीचे से आपको पता है कि डी कॉमन हुआ, क्या रह गया, d power three minus two d square plus one into x power four plus three x plus one, one over d. अच्छा, इस सारे को अगर आप ऊपर लेकर जाएं तो वन पहले लिख लेते हैं, one plus d power three minus two d square whole power minus one, और इधर आ गया x power four plus three x plus one. One over d तो आपका चलता है, ये आपको पता है one over d inverse differential operator है, इसका मतलब इंटीग्रेशन है या इंटीग्रल है। अच्छा जी, इसे आप फर्दर वन आगे माइनस कॉमन लें इन दोनों में से, तो ये प्लस का टू डी स्क्वायर और माइनस डी क्यूब आएगा, और उसकी पावर क्या है, माइनस वन है, और मल्टीप्लाई किससे हो रहा है, x power four plus three x plus one से मल्टीप्लाई हो रहा है। अच्छा, अब आप एक ज़रा फार्मूला ज़हन में लेकर आए। फार्मूला आपको ये लिखवाया था प्रीवियस लेक्चर्स में, एक दो लेक्चर्स में कि one minus x power minus one, ये one plus x plus x square plus x की power three and so on. इसे वन समझ लो, ये माइनस और इस सारे को आप एक्स समझ लें तो एक्स ये फार्म फॉर्म फॉर्म बन जाएगी यानी इस फार्मूले के तहत। तो ये आपका जो वाई पी अब आएगा one over D one plus x, तो एक्स मुराद के two D square minus D power three, आगे एक्स स्क्वायर यानी two D square minus D power three इसका स्क्वायर एंड सो ऑन। ये तो आपने फार्मूला खोला है और इस सारे के साथ मल्टीप्लाई क्या हो रहा है, वो हो रहा है x power four plus three x plus one और ये बड़ी ब्रैकेट क्लोज हो गई। ये आ गया जी वन ओवर डी, आगे ये एंड सो ऑन है, इस सारे को आप एक्सपेंड करेंगे ना तो ये डी की पावर सिक्स भी आएगी। अच्छा, यहाँ पे एक आप ज़रा ये रफ वर्किंग में थोड़ा सा देखें कि x की पावर फोर का जो चौथा डेरिवेटिव है, x की पावर फोर का जो पहला डेरिवेटिव है यानी d, वो फोर एक्स की पावर थ्री आया, डी स्क्वायर यानी इसका फिर डेरिवेटिव ये आ गया जी twelve x square, d power three ये ट्वेंटी फोर एक्स और डी पावर फोर ये ट्वेंटी फोर आ। डी फाइव अगर आप इसका लेते हैं तो वो तो जीरो आना है, चौबीस का जो डेरिवेटिव है वो क्या आना है, जीरो। इसका मतलब मैक्सिमम पावर फोर है, डी की पावर मैक्सिमम फोर तक चाहिए, बाकी सारी टर्म्स आप उनको आप क्या करेंगे, निगलेक्ट कर देंगे। तो इस सारे का स्क्वायर वगैरह ओपन करने से करने के बाद आपके पास जो रिजल्ट आएगा one plus two D square minus D power three plus four D power four, यहां तक मैं लिखूंगा, बाकी टर्म्स इस एक्सपेंशन से निगलेक्ट हो जाएंगी। निगलेक्ट होने की मैंने आपको वजह बता दी है कि डी फाइव या उससे बड़ी टर्म्स पे इसका डेरिवेटिव सारे क्या आ जाने, जीरो हो जाने, तो उनको लिखने की जरूरत ही नहीं। इधर आ जाएगा x power four plus three x plus one. अच्छा जी, अब एक दफ़ा इस सारे को वन से मल्टीप्लाई करना है, फिर टू इंटू इस सारे का सेकंड डेरिवेटिव लेना है, फिर इस सारे का थर्ड डेरिवेटिव, फिर फोर के साथ इसका फोर्थ डेरिवेटिव, और सारे को आप जब सॉल्व करेंगे तो मैं ये लिखने लगा हूँ कि वन से मल्टीप्लाई किया तो ये तो एज it is आ गया ना, x power four plus three x plus one plus two into इसका second derivative x power four plus three x का सेकंड डेरिवेटिव आएगा जी twenty four x square, sorry twelve x square, क्या आएगा twelve x square, second two into D square है तो ट्वेल्व एक्स स्क्वेयर। और उसके बाद आया जी थर्ड डेरिवेटिव, इस सारे का थर्ड डेरिवेटिव जो आना है वो ट्वेंटी फोर एक्स आया, और इसका फोर इंटू फोर्थ डेरिवेटिव वो ट्वेंटी फोर है, four into D power four fourth derivative वो क्या आया जी ट्वेंटी फोर। अच्छा, अब इसको फर्दर जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपका वाई पी किसका वन ओवर डी यानी सिंप्लीफाई आप करने लगे हैं तो ये आ जाएगा x की power four plus twenty four x square minus twenty one x plus ninety seven. अब वन ओवर डी से मुराद इसका इनवर्स डिफरेंशियल ऑपरेटर यानी ये वन ओवर डी से मुराद इंटीग्रेशन होता है वन एक्स पावर फोर का, ये लगाएंगे यानी तो एक्स की पावर फाइव और फाइव हो गया, ट्वेंटी फोर एक्स की power three over three minus twenty one x का आ गया एक्स की टू ओवर टू और प्लस नाइन्टी सेवन एक्स आ गया जी। तो इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई आपने किया तो x power five over five plus eight x power three minus twenty one over two x square plus ninety seven x, ये आपका आया जी वाई पी आ गया। तो therefore the general solution is y equal to yc plus yp। Yc आपने जो निकाला है वो था c one e power zero x, zero x से मुराद ये सारा वन हो गया, ख़त्म हो गया, plus c two e power one x यानी x plus c three e power one plus under root five over two x plus c four e power one minus under root five over two x plus Y P. Y P आप ये निकाल चुके हैं यानी एक्स की power five over five plus eight x cube minus twenty one over two x square plus ninety seven x, ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हुआ जी एक। अब मैं आपको इसका क्वेश्चन नंबर फाइव करवाता हूँ जी। क्वेश्चन नंबर फाइव ये है d cube minus d square plus d minus one multiplied by y equal to four sine x. अब आपको पता है कि फॉर कंप्लीमेंट्री फंक्शन यानी सी एफ के लिए आपने इस सारे को ज़ीरो के बराबर लेना है। D cube minus d square plus d minus one multiplied by y equal to zero और f of d y equal to zero. इसमें एफ डी आपको पता है वो किसके इक्वल आया जी, d cube minus d square plus d minus one और इट्स करेक्टरिस्टिक इक्वेशन इज, आप डी क्यूब में आप यहीं पे एम लिख सकते हैं, यानी m cube minus m square plus m minus one equal to zero. इन दोनों में एम स्क्वायर कॉमन हुआ, क्या रह गया m minus one plus one into m minus one equal to zero, m minus one into m square plus one equal to zero. इसका मतलब ये हुआ कि एम माइनस वन ज़ीरो और m square plus one equal to zero. यहाँ से एम की वैल्यू वन और यहाँ से एम स्क्वायर आया माइनस वन, तो एम आया माइनस वन का अंडर रूट अयोटा और प्लस माइनस अयोटा आ गया। इसे आप ज़ीरो प्लस माइनस अयोटा लिख सकते हैं। एक तो रियल रूट आया, टू कम्प्लेक्स रूट्स आए, तो उसका जो वाई सी आया रियल में आया C one e power m one x यानी वन एक्स प्लस जो कम्प्लेक्स है उसमें आपको पता है कि e power a x, a आपका ज़ीरो आया into C two cos b x, b आपका वन है यानी वन एक्स, वो वन लिखने की जरूरत, plus C three sine b x या वो भी वन है तो साइन ए एक्स, तो ये ज़ीरो से मुराद के सारा वन हो गया, तो ये सारा ख़त्म हो गया। तो C one e power x plus C two cos x plus C three sine x, ये आपका वाई सी आया। अच्छा जी, अब आपने फॉर वाई पी यानी इसी का पर्टिकुलर इंटीग्रल लेना है, तो इसको वाई इधर रहने देंगे, इस सारे को इधर नीचे ले आएंगे, यानी वाई पी आया one over d power three minus d square plus d minus one, इधर है फोर साइन एक्स। यहाँ पे एक्स के साथ समझो कि वन लिखा हुआ है, ए आपका वन आया, तो आपको पता है डी स्क्वायर को ए माइनस ए स्क्वायर से रिप्लेस करना था। रिप्लेसिंग, ये एक केस आपको मैंने पढ़ाया था, D square by minus a square, यानी डी स्क्वायर को यहाँ पे माइनस वन स्क्वायर से रिप्लेस करेंगे। किससे रिप्लेस करेंगे हम? माइनस वन स्क्वायर से। तो वो ज़रा हम रिप्लेस करके ये देखते हैं। तो यहाँ पे जब आप रिप्लेस करेंगे तो यहाँ पे वो नीचे ज़ीरो बन जाएगा, वन ओवर ज़ीरो, तो ये फेलवर केस आ जाएगा। क्या आ जाएगा? फेलवर केस। तो जब ये फेलवर केस आएगा तो फिर आपको पता है कि ऊपर लिखेंगे x, नीचे वाले इसका नीचे डेरिवेटिव डी क्यूब का डेरिवेटिव है जी three d square minus two d plus one four sine x. तो ये ऊपर बन गया जी फोर एक्स, नीचे क्या रह गया जी थ्री डी स्क्वायर, और यहाँ पे x के साथ वन है तो माइनस वन स्क्वायर से रिप्लेस करना, three into minus one square minus two d, वैसे ही क्योंकि डी स्क्वायर को रिप्लेस करना था माइनस ए स्क्वायर से, यानी माइनस वन स्क्वायर से, यहाँ पर ए आपका वन है तो प्लस वन, इधर क्या रह गया जी साइन एक्स। तो ये ऊपर ये सारे नीचे सॉल्व करेंगे और three into minus one minus three plus one minus two minus two common लेने से ऊपर माइनस टू एक्स रह गया और नीचे रह गया जी one plus d into sine x. मैं वन माइनस डी से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ, minus two x into one minus d और नीचे भी आ गया वन माइनस प्लस डी को वन माइनस डी से करें वन माइनस डी स्क्वायर आ जाएगा, साइन एक्स आ गया। यहाँ पे फिर डी स्क्वायर की जगह क्या पुट करेंगे, replacing d square by minus one square minus two x into one minus d over one minus minus one square sine x minus two x one minus d और नीचे क्या रह गया जी प्लस टू, ये टू कैंसिल हो गया, साइन एक्स। ये साइन एक्स अंदर मल्टीप्लाई बाहर माइनस एक्स है, ये वन इंटू साइन एक्स बन गया जी sine x minus d sine x.
अच्छा जी, minus x sine x, sine x का आपको पता है डेर, जो डेरिवेटिव होता है वो कॉस एक्स होता है, तो ये आपका अंदर माइनस एक्स से मल्टीप्लाई, ये माइनस एक्स साइन एक्स और प्लस एक्स कॉस एक्स हो जाएगा। ये बाहर माइनस है तो ये प्लस एक्स कॉस एक्स हो गया और माइनस एक्स साइन एक्स। ये आपने क्या निकाला जी, वाई पी। तो देयरफॉर जनरल सोल्यूशन यानी वाई जो है वो Y C plus Y P के बराबर है, और वाई सी आपने इसका क्या निकाला है जी, C one e power x plus C two cos x plus C three sine x और plus Y P, Y P है x cos x minus x sine x. ये आपका आंसर आ गया जी। ये आपने क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं जी, दो मैंने आपको करवाए हैं। अब आपने कोशिश करनी है कि इसके को तकरीबन आपने 15 तक क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। Thank you ji.